चैनल Academia Ambala में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए कुछ चित्रों को देखकर और वाक्यों को पढ़कर विशेषण के बारे में जानें। आम कैसा है? मीठा। कौवा कैसा है? काला। तो बच्चों, वाक्यों में आए रंगीन शब्दों पर ध्यान दीजिए। मीठा और काला शब्द अपने अपने संज्ञाओं के गुण के बारे में बता रहे हैं। आइए अन्य उदाहरण देखिए। उंगलियां कितनी हैं? पाँच। माँ ने दो किलोग्राम सेब खरीदे। तो अब इसमें पाँच और दो किलोग्राम शब्द विशेषण है। पांच शब्द अपनी संज्ञाओं की अर्थात उंगलियों की संख्या और दो किलोग्राम शब्द सेबों का परिमाण अर्थात मात्रा बता रहे हैं। व्याकरण में ये शब्द संज्ञा के पूर्व लगकर उनकी विशेषता बताते हैं। तो अब हम विशेषण की परिभाषा के बारे में पढ़ेंगे। विशेषण का अर्थ है विशेषता बताने वाला। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। जो वाक्य अभी आपने पहले पढ़े उनमें आम, मीठा, काला, पाँच और दो किलोग्राम शब्द विशेषण के उदाहरण हैं। विशेष्य जिन संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। जैसे इन वाक्यों में मीठा शब्द विशेषण है और आम विशेष्य। बच्चों, अब हम विशेषण के भेदों के बारे में पढ़ेंगे। विशेषण के चार भेद होते हैं। पहला गुणवाचक विशेषण, दूसरा संख्यावाचक विशेषण, तीसरा परिमाणवाचक विशेषण, चौथा संकेतवाचक विशेषण। तो आइए हम पहले गुण के बारे में, पहले गुणवाचक विशेषण भेद के बारे में पढ़ेंगे। गुणवाचक विशेषण जो शब्द किसी संज्ञा के रंग रूप, अच्छाई बुराई, आकार तथा स्वाद संबंधी विशेषता बताते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे गरम चाय, गरम क्या है? विशेषण, और चाय विशेष्य। गुणवाचक विशेषण जैसे अच्छाई बुराई, अच्छाई बुराई में अच्छा, मेहनती, बुरा, आलसी, आकार में गोल, लंबा, छोटा, मोटा, पतला आदि। स्वाद संबंधी मीठा, खट्टा, तीखा, कड़वा आदि, ये सब गुणवाचक विशेषण होते हैं। आइए उदाहरण द्वारा देखें। सीता एक सुंदर लड़की है। गुलाब का रंग लाल है। सीता कैसी लड़की है और गुलाब का रंग कैसा है? तो सीता सुंदर लड़की है और गुलाब का रंग लाल। तो सुंदर व लाल शब्द सीता और गुलाब के रंग रूप के बारे में बता रहे हैं। आइए कुछ अन्य उदाहरण देखें। मेरा देश महान है, पृथ्वी का आकार गोल है। अब महान व गोल शब्द विशेषण है। देश कैसा है? महान। और पृथ्वी का आकार कैसा है? गोल। तो ये पृथ्वी के आकार के बारे में और देश के गुण के बारे में कि देश कैसा है, तो ये गुणवाचक विशेषण है। अगला भेद संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण जिस शब्द से किसी संज्ञा की संख्या का पता चलता है उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। आइए उदाहरण देखें। पिंजरे में एक तोता है, मेज के ऊपर चार पुस्तकें रखी हैं। पिंजरे में कितने तोते हैं? एक। और मेज के ऊपर कितनी पुस्तकें हैं? चार। तो इन वाक्यों में हमें तोते की संख्या और पुस्तकों की संख्या के बारे में पता चलता है। अन्य उदाहरण देखें। माँ ने चार खिलौने खरीदे, पेड़ के ऊपर दो बंदर कूद रहे हैं। माँ ने कितने खिलौने खरीदे? चार। और पेड़ के ऊपर कितने बंदर कूद रहे हैं? दो। तो चार और दो, चार खिलौनों की संख्या और दो बंदरों की संख्या बता रहे हैं। अतः ये संख्या वाचक विशेषण के उदाहरण है। अगला भेद परिमाणवाचक विशेषण। जिस विशेषण शब्द से किसी संज्ञा की मात्रा अथवा नाप तोल का बोध हो उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। उदाहरण, पाँच मीटर कपड़ा, दो किलोग्राम चीनी। पाँच मीटर कपड़ा से हमें कपड़े के कपड़े के नाप के बारे में पता चल रहा है कि कितना कपड़ा है और दो किलोग्राम से हमें चीनी की मात्रा के बारे में पता चल रहा है। तो दो किलोग्राम और पाँच मीटर विशेषण शब्द हैं। संकेतवाचक विशेषण। संकेतवाचक विशेषण वे सर्वनाम शब्द हैं जो संज्ञा से पहले आकर संज्ञा की ओर संकेत करते हैं, उन्हें सर्वनामिक विशेषण भी कहते हैं। उदाहरण, यह बिल्ली दूध पी रही है, वह लड़का भाग गया। यह बिल शब्द बिल्ली की ओर और वह शब्द लड़के की ओर संकेत कर रहा है। यह वह सर्वनाम के भी उदाहरण हैं, इसलिए इन्हें सर्वनामिक विशेषण भी कहते हैं। आइए अभ्यास, कुछ अभ्यास करें। निम्न वाक्यों में से विशेषण शब्दों को रेखांकित करो। रंग बिरंगी चिड़िया उड़ गई, मेरी कमीज नीली है। तो बच्चों, कौन सी चिड़िया उड़ गई? रंग बिरंगी। और मेरी कमीज कैसी है? नीली। तो अब इसमें रंग बिरंगी और नीली शब्द चिड़िया की रंग रूप और कमीज के रंग के बारे में बता रहे हैं, इसलिए ये गुणवाचक विशेषण है। आइए अगला उदाहरण देखें। मेरे पास दो पुस्तकें हैं, मेरे पास सौ रुपये हैं। अब पुस्तकों की संख्या कितनी है? दो, और रुपयों की संख्या सौ। तो हमें दो और सौ से सौ द्वारा हमें संख्या का, संख्या के बारे में पता चल रहा है, अतः ये संख्यावाचक विशेषण है। अच्छा बच्चों, अब आप विशेषण और उसके भेदों के बारे में विस्तार पूर्वक समझ गए होंगे। धन्यवाद।